हेलो दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों देखिए, आज मैं फिर से एक जूती का पैटर्न लेके आई हूँ। सिंगल कलर से मैंने बनाया है, ये लाइट ग्रीन कलर है मेरा, धानी रंग जिसको बोलते हैं। आप अपने मनपसंद किसी भी कलर में इसको बना सकती हैं। ये नाप जो मेरा है ये है चार से पाँच फुट साइज के हिसाब से। आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा इसको कर सकती हैं। ये देखिए, चार और पाँच बिल्कुल फिट आ रहा है। और अगर आप चाहें तो देखिए छः नंबर को भी ये बहुत आसानी से आएगा, क्योंकि ये देखिए थोड़ा सा लूज ही रहता है और इस तरह की बिनाई जब हम करते हैं तो ये ऐसे फैलता भी है। तो चार और पाँच के लिए मैंने बनाया है, लेकिन ये छः नंबर को भी बहुत आसानी से आ जाएगा। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो ये जूती जो है मैंने बनाया है, देखिए ये है मेरी लच्छी वाली ऊन, इस बेबी वूल जो बोलते हैं फोर प्लाई ऊन, ये मैंने लिया है और बहुत ही कम ऊन लगेगा। ये मेरा आधा गोला था जिसमें से मैंने एक बना लिया है और एक बहुत आसानी से इसमें बन जाएगा। और इसको बनाया है मैंने दस नंबर की सिलाई से। आप अपने हाथ के हिसाब से सिलाई ले सकती हैं या जो भी ऊन आपको मिलता है आप ले सकती हैं। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम डालेंगे सबसे पहले 52 फंदे, यानी कि बावन फंदे। तो ये देखिए इस तरीके से, और फंदे बिल्कुल लूज रखने हैं जो आसानी से हमारी सिलाई पे देखिए इधर उधर हो रहा है। टाइट नहीं रखना है क्योंकि ये हम स्टार्ट करेंगे एक तरफ से और नीचे से आते हुए दूसरी तरफ हम इसको बंद कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से बिल्कुल लूज, देखिए इस तरह से फंदे हम डालेंगे। टोटल बावन फंदे यानी कि फिफ्टी टू फंदे। तो ये देखिए सबसे पहले फंदे डाल लेते हैं। जैसे भी आपको आसानी पड़े आप फंदा डाल सकती हैं। ये देखिए फंदे मैंने डाल लिए हैं। अब हम सबसे पहले ये बॉर्डर बनाएंगे। तो ये रॉन्ग साइड है, रॉन्ग साइड से ही हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये देखिए पहला फंदा उतारेंगे, ऊन पीछे करेंगे और इस तरीके से इसका हम बॉर्डर बनाएंगे। एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा। तो इस तरीके से बॉर्डर कंप्लीट कर लेते हैं पहले।
ये देखिए, ये हमारी पहली सिलाई है। लास्ट वाला फंदा हमारा सीधा आएगा, क्योंकि उल्टे फंदे से हमने शुरू किया है और टोटल 52 फंदे हैं तो उल्टे से हमने शुरू किया है तो लास्ट हमारा सीधा। अब राइट साइड है, ये देखिए, जो फंदे जैसे हैं उनको हम वैसे ही बनाएँगे। तो पहला फंदा उतार के ऊन पीछे, ये सीधा पे सीधा, उल्टा पे उल्टा बिनते हुए हम टोटल छः सिलाई का बॉर्डर बनाएँगे। आप ज़्यादा बना सकती हैं, मैंने छः सिलाई बनाया है तो मैं इसको छः सिलाई ही बनाऊँगी। तो इस तरह से देखिए करते हुए टोटल छः सिलाई का बॉर्डर पहले कंप्लीट कर लेते हैं, फिर हम उसके आगे ये सब बनाएँगे। तो ये है दूसरी सिलाई, टोटल छः सिलाई बॉर्डर का। ये देखिए बॉर्डर एक तरफ का बन गया है और ये मैंने बनाया है टोटल छः सिलाई। और अगर मैं इसको नाप के दिखाऊं तो देखिए लगभग एक इंच, लगभग एक इंच है, पूरा नहीं है, लगभग एक इंच है। आप चाहें तो इसको और ज़्यादा भी बना सकती हैं। अब ये है हमारी रॉन्ग साइड, रॉन्ग साइड से ही हम स्टार्ट करेंगे। तो अब यहाँ से ये देखिए पहला फंदा हर बार हम उतार रहे हैं, तो अब यहाँ से सारे फंदे हम इस तरीके से उल्टे उल्टे बनाएंगे। 52 यानी कि बावन फंदे सभी को इस तरीके से उल्टा उल्टा बना लेंगे। रॉन्ग साइड ही है, अगर आप चाहें तो दो कलर भी लगा सकती हैं। तो ये पूरी सिलाई मैं इस तरह से बिन के आपको दिखा देती हूँ। इसी तरीके से हमको दोनों तरफ से बनाना है। टोटल 52 फंदे। अगर आपका फुट साइज और बड़ा है तो आप 54 या 55 भी रख सकती हैं, इससे ज़्यादा मत रखिएगा क्योंकि फिर ये चौड़ाई में फैलता है तो शुरू में ठीक रहेगा, लेकिन यूज करने के बाद कुछ दिन बाद ये ढीला हो जाता है यानी लूज होता है तो पैरों से निकलने लगता है। तो अब देखिए ये हो गया और लास्ट वाला फंदा सीधा, क्योंकि उधर से भी हमको उल्टा उल्टा ही बनाना है। तो ये देखिए इस तरीके से अब इधर से हम ऐसे बनाएंगे। तो दोनों तरफ से इस तरह से उल्टा उल्टा बनाते हुए टोटल मैंने बनाया है थर्टी फोर रो राइट साइड पे।
यानी कि टोटल, ये देखिए, ये जो लाइनिंग है टोटल राइट साइड पे थर्टी फोर। अगर टोटल सिलाई देखा जाए बॉर्डर के बाद तो सिक्सटी एट सिलाइयाँ दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाते हुए, तो राइट साइड पे हमारा थर्टी फोर रो आ जाएगा ये दानेदार, जिसको हम गार्टर स्टिच भी बोलते हैं। तो उल्टी बिनाई करते हुए इस तरीके से दोनों तरफ से सिक्सटी एट सिलाई और राइट साइड पे अगर हम देखें तो थर्टी फोर रो। अगर आपका पैर बड़ा है तो आप थर्टी सिक्स रो भी कर सकती हैं, या चौड़ा है तो और अपने पैर के हिसाब से आप इसको बना सकती हैं। तो ये देखिए इस तरह से करते हुए हम कंप्लीट कर लेंगे थर्टी फोर रो। तो ये देखिए ये आ गया एक line thirty four row right side पे। ये देखिए इसकी लंबाई पूरी हो चुकी है, रॉन्ग साइड है ये। टोटल थर्टी फोर रो मैंने इस तरह से देखिए पिन लगाया था काउंट करने के लिए। तो ये देखिए दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस और चौंतीस राइट साइड है। दोनों तरफ थर्टी फोर थर्टी फोर रो है। अब हम बॉर्डर जैसे हमने स्टार्ट में बनाया था वैसे ही अब यहाँ पे भी हम बनाएंगे। तो पहला फंदा उतार के ऊन पीछे करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमने स्टार्टिंग जो की थी वो देखिए पहला फंदा हमारा उल्टा ही था। तो इस तरह से एक उल्टा एक सीधा करते हुए फिर से हम छः सिलाई का बॉर्डर कंप्लीट कर लेंगे। जितना नीचे है, आप जितना नीचे रखती हैं स्टार्टिंग में उतना ही लास्ट में भी रखिए। तो इस तरह से बॉर्डर कंप्लीट करेंगे पहले। देखिए ये पहली सिलाई है, लास्ट वाला फंदा सीधा स्टार्टिंग में भी था। और अब ये सेकंड रो हम इस तरीके से पहला फंदा उतारेंगे, फिर से ऊन पीछे करेंगे और एक सीधा एक उल्टा बनाते हुए छह सिलाई का अपना ये बॉर्डर कंप्लीट कर लेंगे। तो ये दूसरी सिलाई रॉन्ग साइड से, सॉरी राइट साइड है ये, रॉन्ग साइड से हमने स्टार्ट किया था। तो ये छह सिलाई का बॉर्डर पहले कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए बॉर्डर बन गया है इस तरीके से। ये अब हमारा रॉन्ग साइड है, यहाँ से अब हम सारे फंदे बंद कर देंगे। तो इस तरह से दो दो फंदे एक संग लेते हुए सभी फंदे बंद कर देंगे। तो देखिए बहुत लूज या टाइट नहीं करना है, जिस तरीके से आपका हाथ चलता है, क्योंकि हमको दोनों तरफ को लेके सिलाई करनी है, तो ये फंदे जो हमारे हैं बहुत टाइट नहीं होने चाहिए। जैसे हमने फंदे डाले हैं उसी के बराबर ये भी आ जाना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से सारे फंदे हम बंद कर देंगे। रॉन्ग साइड है ये हमारा, रॉन्ग साइड से ही हम उल्टा उल्टा बिनते हुए इसको बंद कर रहे हैं। ये देखिए इस तरह से करते हुए सारे फंदे बंद कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे आपका लूज हो रहा है फंदा उतारते समय, तो आप सारे फंदे इस तरीके से थोड़े से हल्के से खींच के फिर बंद करिए। तो ये देखिए अब यहाँ पे ऊन हम कट कर देंगे इसको इस तरह से थोड़ा सा रखते हुए कट कर लेंगे। ये तो ये है इसकी राइट साइड, मैंने इसीलिए पिन लगा के रखा है, और ये है इसकी रॉन्ग साइड। ये देखिए इस तरीके से है। इसकी देखिए जो लंबाई हमारी बनी है बिनते हुए वो तो आठ इंच से कम है। आप आठ इंच मान के चलिए, क्योंकि ये उल्टी उल्टी बिनाई में थोड़ा सा कम हो जाता है। तो ये लगभग इस तरीके से है। और ये चौड़ाई जो इसकी है ये देखिए ये आठ इंच है, तो लगभग बराबर आता है ये। कोई ज़रूरी नहीं है, अगर आपका पैर बड़ा है या आप इस तरह से अपने पैर पे रख के देख लीजिएगा बिनते टाइम, ये देखिए इतना ये ऐसे आ जाएगा तो आपका ये नाप सही है। अगर ये कम होता है तो आप इसको और बिन सकती हैं। ये चीज़ काफ़ी है क्योंकि ये थोड़ा सा खींच के आना चाहिए, नहीं तो बाद में ये लूज होने लगता है। चलिए अब इसकी सिलाई कर लेते हैं। बहुत इजी है इसको सिलना। दो चीज़ आप इसमें कर सकती हैं। ये हम ऐसे सिलेंगे इस तरीके से। तो सबसे पहले हम पंजे के लिए सिलाई करेंगे और इसके बाद इन दोनों को देखिए ऐसे नाप के आप बिल्कुल हाफ पे पिन लगा लीजिए। आधा पोर्शन हम सिलेंगे, आधा पोर्शन हम रहने देंगे ये पैर डालने के लिए। तो सबसे पहले आगे का ये चीज़ हम बनाते हैं। तो ये देखिए ऊन मैंने सुई में डाल लिया है। अब ये हमारी राइट साइड है, राइट साइड से ही हम इसको स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ जो हमने बॉर्डर बिनना स्टार्ट किया था, देखिए वहाँ से एक, दो, ये तीन लाइनिंग छोड़ने के बाद ये जो चौथी लाइन है यहाँ का ये जो हमने फंदा उतार रखा है इसमें से हम ऐसे सुई निकालेंगे और ये ऊन यहाँ पे ऐसे पकड़े रहिए। अब इसके बाद देखिए एक गैप छोड़ के इसके अगले वाले में से इस तरह से, फिर एक गैप छोड़ के इसके अगले वाले में से हम ऐसे सुई निकालते जाएंगे लास्ट चार लाइन रहने तक। देखिए इस तरीके से एक को छोड़ देना है उसके अगले वाले में। अगर आपकी लाइनिंग इक्वल नहीं है, कम ज़्यादा है और आपको लगता है कि नहीं ये गैपिंग नहीं आएगी बराबर, तो भी स्टार्ट करिए चार धारी जो हमारी चौथी धारी है वहाँ से, और लास्ट में चौथी धारी तक आप ले जाइए, चाहे लास्ट में आपको दो बार ऐसे पिरोना पड़े सुई। तो ये देखिए इस तरीके से करके ये एक छोड़ेंगे, एक में से ऐसे निकालते जाएंगे। याद रखिएगा राइट साइड से इसको करना है। ये यहाँ तक। और अब देखिए इधर से एक दो तीन चार मेरा यहाँ आया है, तो मैं यहाँ पे ये लास्ट ये देखिए ऐसे कर लूँगी। और अब इसको हम खींच लेंगे। देखिए धागा ऐसे खींच लीजिए, खींच के यहाँ पे हम इसको टाइट बांध देंगे। जो राइट साइड है उसको अंदर की तरफ करके ये देखिए धागा, ये कोशिश करिए ये वाला खींचिए जो हमारा बड़ा वाला सिरा है, और छोटे वाले सिरे से यहाँ पे बस थोड़ा सा बचे इस तरह से करके नॉट लगा देंगे, एक बार और लगा देंगे। ये देखिए राइट साइड में ये ऐसे हमारा आएगा। देखिए अब इसको इस तरह से पलट दीजिए और पहले हम यहाँ से यहाँ तक की सिलाई करेंगे और फिर इसको हम हाफ पिन जो है देखिए बिल्कुल हाफ में, आप चाहें तो इंची टेप से नाप सकती हैं या आप ये बॉर्डर काउंट कर सकती हैं, या इस तरह से देखिए हम पकड़ेंगे ऐसे और हाफ पे हम पिन लगा देंगे ऐसे। और यहाँ से यहाँ तक कि पहले हम सिलाई कर लेते हैं। तो ये देखिए जो फंदे हमने उतार रखे हैं इन्हीं को अंदर की तरफ से ऐसे पकड़ते हुए और ये धागा हम अंदर फंसाते जाएंगे जो टुकड़ा निकला हुआ है ऊन का। तो देखिए इस तरीके से ये बिल्कुल बराबर रखिए ऐसे, और ये, ये लेंगे हम, जैसे भी आपको इजी लगे आप इसकी सिलाई कर सकती हैं। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक इसको अच्छे से देखिए कॉर्नर को इस तरह से फंसा देंगे। और अब यहाँ से यहाँ तक इसी तरह से सिलाई करेंगे। ये जो हमने फंदे उतारे हैं देखिए अंदर की तरफ से लेंगे और फंदे जो यहाँ हमने डाले हैं ये अंदर की तरफ से ऐसे लेते हुए इसकी भी सिलाई कर लेंगे आधा जितना हमारा है।
ये देखिए, या आप अगर ज़्यादा इसका खुला भाग रखना चाहती हैं पैर डालने के लिए तो आप उस हिसाब से दोनों नाप लीजिएगा। अगर आपको लगता है कि आपको ये ज़्यादा खोलना है तो उस हिसाब से आप नाप के फिर पिन लगा लीजिएगा या आप अपने अंदाजे से कर लीजिएगा। मैंने इसको हाफ हाफ रखा है। अब मैं यहाँ तक इसकी सिलाई कर लूँगी, फिर हम ये सिलेंगे इस तरीके से यहाँ से यहाँ तक। बहुत आसान है, पहले यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक इसकी सिलाई कर लेते हैं। इसी तरीके से अंदर का इधर से ये और इधर से जो हमने फंदा डाला है इसको पकड़ते हुए, ये देखिए इसकी सिलाई मैंने कर ली है यहाँ से यहाँ तक। ये सिलने के बाद ये धागा पीछे की तरफ थोड़ा सा पलट के कट कर दिया है और यहाँ नीचे से ऊपर से नीचे तक यहाँ जो धागा था उसी से मैंने सिलाई किया है और थोड़ा सा पीछे की तरफ लाके ये कट कर दिया है। आप चाहें तो इसको और छोटा कर सकती हैं। अब इसको सीधा कर लेते हैं। बहुत ही इजी है, देखिए इस तरह से ये इसका शेप आएगा ऐसे। ये देखिए फ्रंट पे ये है हमारा और ऐसे दोनों पैर का बिल्कुल एक जैसा ही बनेगा। ये देखिए इस तरीके से दोनों पैर का बिल्कुल एक जैसा बनेगा। गैपिंग आपके ऊपर है, आप इसमें कितना छोड़ती हैं। ये इस तरह से देखिए नीचे बिल्कुल बराबर है। ये एक सिलाई साइड से, एक सिलाई यहाँ पे, तो इस तरह से बिल्कुल ये हमारा बनके आएगा। दोस्तों देखिए, मुझे उम्मीद है कि ये जूती आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपको ये जूती पसंद आती है तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करिएगा। मिलूंगी मैं अगले वीडियो में किसी नई डिज़ाइन के संग, तब तक के लिए बाय।